नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे एचपी में टीजीटी टेट जो मेडिकल का परीक्षा हुई थी उसके जो जीके सेक्शन है उसको हम देखने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की और देखते हैं प्रश्न संख्या 121। तो प्रश्न है देखिए, जैविक खेती करने में सबसे अग्रणी राज्य कौन सा है? तो ये है सिक्किम, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? तो यह देखिए विकल्प number D doctor K Sivan और इनसे पहले ए किरण कुमार इसमें पहले थे। ठीक है, विकल्प नंबर 122 का देखिए विकल्प नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट है देखिए, एनसीईआरटी का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका जो सही रूप है देखिए वो है national council of educational research and training, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए 154, 124, ततापानी गर्म जल के चश्मे किस नदी के किनारे स्थित हैं? तो ये देखिए ये है आपका सतलुज नदी के किनारे स्थित है और ततापानी आपका मंडी जिले में आता है, है ना। नेक्स्ट है, नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन हैं? तो नीति आयोग के जो वर्तमान उपाध्यक्ष हैं वो डॉक्टर राजीव कुमार, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। 126वां प्रश्न है, अंग्रेजी सरकार ने शिमला को भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी कब घोषित किया? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए 1864 में। नेक्स्ट है देखिए, प्रसिद्ध पर्यटक स्थल माउंट आबू किस राज्य में है? तो यह है विकल्प नंबर डी राजस्थान में। प्रश्न संख्या 128 है, सना मरीन किस देश की प्रधानमंत्री हैं? तो यह है फिनलैंड की और ये सबसे यंगेस्ट प्रधान बनी है प्रधानमंत्री। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारतमाला भारत सरकार के किस मंत्रालय की महत्वपूर्ण परियोजना है? तो यह है आपका विकल्प नंबर सी सड़क परिवहन व राजगार राजमार्ग मंत्रालय। अगला प्रश्न है 130, सीएए का पूरा नाम क्या है या सीएए क्या है? तो यह आपका सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, अकबर के दरबार में प्रसिद्ध राजकवि कौन थे? ये थे रहीम, तो इनका पूरा नाम था अब्दुल रहीम खाने खाना। नेक्स्ट है देखिए, इनमें से किसे अंग्रेजी सरकार ने उनकी बहादुरी के लिए विक्टोरिया क्रॉस सम्मान दिया था? कैप्टन भंडारी राम, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। सार्क में कौन सा देश शामिल नहीं या सार्क कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो देखिए इसमें विकल्प नंबर बी और सी दोनों क्या हैं, ये नहीं है इसमें, तो इसका जो है I think सबको कॉमन मार्क्स मिलने चाहिए। ठीक है, म्यांमार और मॉरिशस। नेक्स्ट है देखिए एक सौ चौंतीसवां, इंडियन नेशनल आर्मी का गठन कब हुआ था? तो ये हुआ था 1942 में, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, चीनी का कटोरा किस देश को कहते हैं? तो ये कहते हैं क्यूबा को, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न है देखिए, ग्लोबल इन्वेस्टर मीट 2019 हिमाचल में किस क्षेत्र में निवेश के सबसे ज्यादा एमओयू हस्ताक्षरित हुए हैं? तो यह है जल विद्युत, विकल्प नंबर बी। अगला प्रश्न है देखिए, चौरासी मंदिर कहाँ पर हैं? तो यह है आपके चंबा के भरमौर में, विकल्प नंबर बी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, गुरु का लाहौर गुरुद्वारा कहाँ पर है? तो यह है बिलासपुर, विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है एक सौ उनतालीसवां, चमेरा टू जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो यह है चंबा में। नेक्स्ट है, कांगड़ा का प्राचीन नाम क्या है? तो ये त्रिगर्त है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो ये है आपका विकल्प नंबर बी, फुटबॉल से। इंग्लैंड की मुद्रा क्या है? इंग्लैंड की जो मुद्रा है देखिए वो है पाउंड, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। दांडी यात्रा कब शुरू हुई थी? नाइन, ये हुई थी 1930 में। अंग्रेजों ने किस रियासत पर अधिकार नहीं किया? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, गोवा पर। एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न है, सन 2019 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसने जीता? तो 2019 का जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जीता है देखिए ये अमिताभ बच्चन, सी इसका सही उत्तर होगा। एक सौ छियालीसवां प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो ये हैं लिंगप्पा नारायण स्वामी, विकल्प नंबर सी। एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न है, किस देश के नागरिकों ने सर्वाधिक नोबेल पुरस्कार जीते हैं? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका है और इन्होंने तीन सौ तिरपन लोगों ने ये पुरस्कार जीता है सबसे ज़्यादा। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, कुटलैहड़ रियासत अब किस जिले का हिस्सा है? तो यह है विकल्प नंबर बी, ऊना। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ उनचासवां, हिमाचल प्रदेश में केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये प्रश्न बहुत बार रिपीट होता रहता है परीक्षा में हिमाचल की। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए कुफरी, विकल्प नंबर बी, शिमला में है ये। कुल्लू का प्रसिद्ध दशहरा किसने शुरू किया था? तो ये किया था विकल्प नंबर ए देखिए जगत सिंह ने। तो ये थे 121 से लेकर के 150 तक के प्रश्न। अगर इन प्रश्नों में कुछ गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द आपके साथ मुलाकात होगी, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।